Hello everyone, welcome back to my channel NishaKitchenqueen. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ gulab jamun की recipe, जिसमें हमें दूध या फिर मिल्क पाउडर या मावा का ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अलग तरीके का है ये recipe और मैं आप लोग आगे वीडियो में बताऊंगी कि किस चीज़ का हमें gulab jamun बनाना है। तो अब आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिया मैंने parle g biscuit और ये दस रुपये वाला जो पैकेट आता है ना मार्केट में, वहाँ तो वही वाला इस्तेमाल करना है। और पैकेट को मैंने यहाँ पे खोल लिया है। तो सभी बिस्किट को हम प्लेट में ले लेंगे सबसे पहले तो। और इस दस रुपये वाले बिस्किट में हमें कम से कम आठ से नौ या फिर दस gulab jamun बन जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। एक बार आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें अपने घर पे। तो बिस्किट को हमें अच्छे से तोड़ लेना है और बिस्किट को हमें अच्छे से पीस लेना है, इसका पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे जो सभी बिस्किट को मैंने पीस लिया और पीसने के बाद इसे हमने छन्नी से छान लिया है, जिससे हमें आटा वगैरह जो हम छानते हैं ना उससे हमें छान लेना है, ताकि जो बिस्किट के बड़े टुकड़े होते हैं वो साइड हो जाएं। तो इसमें मैंने तीन, दो से तीन बड़े चम्मच यहाँ पे मिल्क पाउडर है, इसे मैंने डाला है और दो बड़े चम्मच इसमें हम डालेंगे नारियल का बुरादा। तो इसे कर लेंगे मिक्स हम। नारियल के बुरादे से ये होगा कि gulab jamun का जो टेस्ट है वो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स कर लिया है और यहाँ पे लिया है मैंने दूध। तो आप चाहे तो पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। यहाँ पे मिल्क लिया है मैंने और थोड़ा-थोड़ा मिल्क इसमें डालेंगे हम और इसका एक डो रेडी करेंगे। तो सॉफ्ट डो नहीं, थोड़ा सा हार्ड ही रहना चाहिए इसका डो। और इसे अच्छे से हमें मिक्स करते हुए मिलाना है। यहाँ पे gulab jamun जो है वो बिस्किट का हम बना रहे हैं, तो इसमें हमें ज़्यादा दूध का ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत दूध में ये अच्छे से इसका डो रेडी हो जाता है। तो एक साथ आप ज़्यादा अगर दूध डालेंगे तो जो डो है वो एकदम पतला हो जाएगा और सही नहीं बन पाएगा आपका डो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डो जो है एकदम रेडी हो गया है और हार्ड बनाया है मैंने। और कप आप देख सकते हैं एक कप दूध लिया था, तो इस चम्मच से तीन से चार चम्मच हमें दूध लगा है। तो यहाँ पे जो डो है उसे हम रख लेंगे प्लेट में और इसका हमें छोटा-छोटा लोई बनाना है, gulab jamun का शेप देना है। तो यहाँ पे जो लोई हम लेंगे, जित-, जितना बड़ा हम पूड़ी के लिए लेते हैं ना उतना ही बड़ा हमें लेना और छोटा-छोटा लोई बनाना है। तो इसी तरह से सभी हम गोल गोल gulab jamun इसको रेडी कर लेते हैं इससे हम।
तो यहाँ पे जो gulab jamun है वो बनकर रेडी हो चुका है, मतलब जो सेप होता है वो बनकर रेडी हुआ है, कम्प्लीटली नहीं हुआ है। तो चाशनी अब हम बनाएंगे। गैस पे मैंने एक गिलास पानी डाला है और इसमें हम डालेंगे डेढ़ से दो सौ ग्राम, मतलब ये डेढ़ सौ ग्राम चीनी होगा और, और इसमें हमें उबाल आने देना है। और साथ ही इसमें हम डालेंगे इलायची। तो यहाँ पे दो इलायची मैंने डाला है और इसमें उबाल आएगा तब तक इसे साइड कर लेंगे हम और gulab jamun को फ्राई कर लेंगे तब तक। तो यहाँ पे लो फ्लेम पे अभी मेरा गैस है और जो तेल होगा वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो gulab jamun हम डालेंगे बिस्किट वाला वो एक साइड से चिपक जाएगा। तो यहाँ पे हम लो फ्लेम पे रखे हैं, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमें फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो gulab jamun है उसका जो कलर है वो चेंज हो चुका है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है और बहुत ही खूबसूरत कलर आया है इसका। तो gulab jamun को अब हम निकाल लेंगे प्लेट में, क्योंकि ये एकदम अच्छा परफेक्ट इसका कलर आ चुका है gulab jamun वाला। इसे हम डाल देंगे अब चाशनी में, क्योंकि चाशनी जो है हमारा गर्म है तो साथ ही साथ gulab jamun भी गर्म है, दोनों को डाल देते हैं। और gulab jamun को हमें गर्म चाशनी में ही डालना ताकि जो उसका तो यहाँ पे जो gulab jamun है उसे हम चाशनी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे गैस को मैंने ऑन किया है और जो गैस है वो मीडियम फ्लेम पे है अभी। और जब इसमें उबाल आने लगेगा तो हमें लो फ्लेम पे कर देना है, क्योंकि चाशनी में एक बार उबाल के साथ हमें gulab jamun को पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम अच्छा उबाल इसमें आने लगा है। बस दो से तीन मिनट के लिए इसे हमें कुक करना है चाशनी में। तो यहाँ पे जो gulab jamun मैंने उबलने के बाद साइड कर दिया था गैस ऑफ करके, और आधा घंटा हो चुका है। तो आप देख सकते हैं जो gulab jamun है बिल्कुल स्पॉन्जी बना है। तो एक बार आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपकी gulab jamun कैसी बनी है। Thank you.